Hello everyone, I hope आप सभी की आगामी परीक्षाओं की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आप सभी को पता है, ukpsc द्वारा अपने वेबसाइट पर बहुत सारे एग्जाम्स के अपडेटेड सिलेबस अपलोड कर दिए गए हैं एंड उन्हीं में से एक एग्ज़ाम जो कि बहुत टाइम से बहुत सारे एस्पिरेंट्स जिस एग्ज़ाम का स्टेट में वेट कर रहे हैं वह है हमारा पॉलिटेक्निक लेक्चरर का एग्ज़ाम। एंड इसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आज सभी के साथ मैं आज डिस्कशन करने वाला हूं, जिसमें आप सभी को मैं बताऊंगा दैट आपका पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है। बिकॉज इस बार जो आपका पेपर पैटर्न रहने वाला है for polytechnic lecturer in the state of Uttarakhand, जाहिर तौर पर वैकेंसी बहुत समय बाद आ रही है। पिछली बार जो पेपर पैटर्न था उससे हटके पेपर पैटर्न है, तो इस बार सब्जेक्ट के आपके एक पेपर होना है, इसके अलावा लैंग्वेज के दो पेपर्स होने हैं। जनरल स्टडीज़ का पेपर होगा या नहीं होगा यह भी आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा। साथ ही कितने सब्जेक्ट्स में कितनी वैकेंसीज हैं, फॉर एग्जांपल सिविल में कितनी वैकेंसीज हैं आपकी, मैथ्स में कितनी वैकेंसीज आपको देखने मिलेंगी, फिजिक्स में कितनी वैकेंसीज, केमिस्ट्री में, इसके अलावा डिफरेंट फील्ड्स हो गए आपकी, computer science and engineering, chemical हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, फार्मेसी हो गया, डिफरेंट फील्ड्स में डिफरेंट ट्रेड्स में आपकी कितनी कितनी पोस्ट है यह भी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताऊंगा। इसके अलावा क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट you know बिंदु है जिसके बारे में बहुत सारे एस्पिरेंट्स के मन में संशय था। बहुत सारे एस्पिरेंट you know जो Uttarakhand को नहीं बिलोंग करते वह यह पूछना चाह रहे थे जब पिछली बार मैंने अपलोड करी थी वीडियो that वेदर वो एलिजिबल होंगे इस एग्जाम में या नहीं होंगे। तो लेट मी टेल यू, इस पॉलिटेक्निक लेक्चरर का जो एग्जाम होने वाला है उसमें हर कोई एलिजिबल होगा, whether you are a candidate domiciled in the state of Uttarakhand और नॉट. चाहे आप Uttarakhand को बिलोंग करते हैं या नहीं करते, आप इक्वली एलिजिबल इसके लिए होंगे। एंड एज सच जो Uttarakhand के रेजिडेंट्स हैं उनको कुछ भी एक्स्ट्रा एज नहीं मिलने वाला है इस एग्जाम में। ऑलराइट, तो जो भी स्टूडेंट्स काफ़ी लंबे समय से सब्जेक्ट स्पेसिफिक तैयारी अपनी अच्छे से करते आए हैं तो जाहिर तौर पर उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी। लोकसभा इलेक्शंस भी हमारे 2024 में शेड्यूल्ड हैं, इसलिए मुझे लगता है कहीं ना कहीं इलेक्शन से पहले आपको जरूर polytechnic lecturer की जो वैकेंसी है in the state of Uttarakhand जरूर देखने को मिलेगी। ऑलराइट, तो हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड हमारा टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन करें, जहां पर मैं समय समय पे आपके साथ जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती हैं related to your Uttarakhand exams वह शेयर करता रहता हूं। The user name for our Telegram channel is UKPSC exams 2023। ये यूज़र नेम है, जैसे ही आप इसको टेलीग्राम टैब पे टाइप करेंगे आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। एंड वहाँ पर मैं समय समय पे जितने भी इंपॉर्टेंट you know आपकी अपडेट्स होती हैं एज वेल एज जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं from different subjects like general studies, आपका Hindi हो गया, इंग्लिश हो गया, जनरल एप्टीट्यूड हो गया, मेजरली यही जो आपके पोर्शंस होते हैं डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आजकल पूछे जाते हैं, specially if I talk about exams in the state of Uttarakhand, तो इनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। And even if I talk about general studies, general studies में सारे ही topics, be it history, geography, economy, polity, general science, तीनों सब्जेक्ट्स उसमें मैं कवर करता हूँ। Physics, chemistry, biology, even computer science भी मैं उसमें कवर करता हूँ। इसके अलावा आपका जो Current Affairs रहता है, be it national as well as international current affairs या Uttarakhand स्पेसिफिक जो Current Affairs सेक्शन रहता है उसको भी मैं अपने चैनल पर रेगुलरली अपलोड करता रहता हूं। तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अगर इंपॉर्टेंट अपडेट मेरे द्वारा आप तक पहुंचाई जाती है तो तुरंत आपको वो अपडेट मिल सके। एंड यदि मेरे द्वारा दिया गया कोई भी प्रश्न टेलीग्राम चैनल पर जो भी मैं शेयर करता हूँ एग्जाम में पूछा जाता है तो आप उसका आंसर सही मार्क करके आ सकें। ऑलराइट, तो इसलिए हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का लिंक मैं आपको इस वीडियो के description box as well as comment section में भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहां से आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड साथ ही एस्पिरेंट्स के साथ भी यह वीडियो जरूर शेयर करें। Now talking about इस बार आपका जो पॉलिटेक्निक लेक्चरर का पेपर होने वाला है, जैसे कि मैंने आप सभी लोगों को बताया दैट हर कोई इसमें एलिजिबल होगा, बी it आप Uttarakhand स्टेट को बिलोंग करते हैं या नहीं करते हैं। क्या आपका पेपर पैटर्न रहने वाला है, तो देखिए बहुत सारी you know जो विषय हैं उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं जो डिफरेंट स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स के लोग हैं। For example even if I talk about civil, तो सिविल में आपको बहुत सारी वैकेंसीज इस बार देखने को मिलेंगी एंड मोस्टली ये होता भी है 103 वैकेंसीज के आसपास आपको सिविल में देखने को मिलेंगी। इसके अलावा मैथ्स की बात करूँ, गणित में आपको 43, केमिस्ट्री में 45, फिजिक्स में 41, इस तरीके से कुछ वैकेंसीज हैं। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो इंग्लिश में आपको 48 के करीब वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। एग्रीकल्चर में अराउंड 3 से 5 वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। इलेक्ट्रिकल में 57, अगेन एक बहुत बड़ा नंबर है, बहुत बार आपको ऐसी वैकेंसीज देखने को नहीं मिलती हैं। मैकेनिकल की अगर मैं बात करूं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो 55 के अराउंड वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। मैकेनिकल में ऑटोमोबाइल, उसमें भी 9 से 10 वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। इसके अलावा फार्मेसी एक अनदर डिसिप्लिन जहाँ पे बहुत बार पोस्ट आपको देखने को नहीं मिलती है, बट अगेन इस बार पॉलिटेक्निक लेक्चरर की भर्ती में आपको फार्मेसी में भी अराउंड 47 वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन जो फील्ड है उससे भी around 29 vacancies, computer science and engineering से आपको 30 वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। एंड इसके अलावा IT जो है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी, उससे भी आपको 21 सीट्स के अराउंड देखने को मिलेंगी। तो बेसिकली मैंने आपको एक ब्रीफ आइडिया दे दिया है दैट आपके फील्ड्स में जिस भी फील्ड को आप बिलोंग करते हैं उससे कितनी सीट्स आपको अप्रॉक्सीमेटली देखने को मिलने वाली हैं in your upcoming polytechnic lecturer notification. क्या आपका पैटर्न रहने वाला है इस एग्जाम के लिए, एक बार उस पर भी अब हम नज़र डाल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लिखित मुख्य परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार, तो दो फेज में आपका इंटरव्यू सेकंड फेज में होगा, बट उससे पहले आपका रिटन पेपर होगा। रिटन पेपर जो होगा that will be your MCQ based, and MCQ based paper कैसे होगा, देखिए पहला जो लिखा हुआ है प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य Hindi, यानी कि 100 प्रश्न आएंगे एंड आपका 100 अंक 2 घंटा, तो 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स। इसके अलावा यदि आप अपेयर हो रहे हैं in the following subjects, for example अगर आप अपेयर हो रहे हैं भौतिकी यानी कि फिजिक्स, रसायन, केमिस्ट्री, गणित या modern office management and secretarial practice में, इन चार सब्जेक्ट्स में अगर आप अपेयर हो रहे हैं तो फिर आपको जनरल इंग्लिश का पेपर भी देना पड़ेगा। अगर आप इन सारे सब्जेक्ट्स को नहीं बिलोंग करते, फॉर एग्जाम्पल अगर आप बिलोंग करते हैं pharmacy, civil, electrical, mechanical, agriculture, IT, computer science, engineering, तो आपको ये पेपर नहीं देना है जो जनरल इंग्लिश का पेपर है। फिर आपके लिए सिर्फ दो ही पेपर होंगे एंड इन्हीं के बेसिस पे आपकी मेरिट बनेगी। बट अगर आप इन चार सब्जेक्ट्स को बिलोंग करते हैं तो आपको जनरल इंग्लिश का भी पेपर देना पड़ेगा, जिसमें अगेन 100 क्वेश्चंस, 100 मार्क्स एंड 2 घंटे का टाइम आपको मिलेगा। इसके अलावा देखिए जो मेन सब्जेक्ट है आपका, सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो पेपर होने वाला है that will be 150 questions उसमें आएंगे, 300 मार्क्स का यह पेपर होगा and this will be for 3 hours. तो बेसिकली जो आपकी मेरिट बनने वाली है, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, के स्टूडेंट्स के लिए that will be out of your 500 marks, whereas for those students who don't belong to these four subjects उनके लिए जो मेरिट बनेगी वो बनेगी 400 में से। एंड इसी के बेसिस पे आपको जो भी एक सेट क्राइटेरिया के अंतर्गत जितनी भी वैकेंसीज होगी उसके अकॉर्डिंग प्रपोर्शन में ही आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। एंड इंटरव्यू का आपका वेटेज क्या रहने वाला है आप देख सकते हैं, बहुत ही कम वेटेज यहाँ पर इंटरव्यू को दिया गया है, ओनली 50 मार्क्स। 100 मार्क्स का भी आपका इंटरव्यू नहीं है, interview is just of 50 marks. तो मेजरली जो आपका डिसाइड होने वाला है that will be decided here only. जिस दिन आप पेपर में अपेयर होते हैं उसी दिन आप दावे के साथ बोल सकते हैं that weather इस बार आपका ukpsc polytechnic lecturer में सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, because आपका जो इंटरव्यू का वेटेज है इन्होंने बहुत ही कम कर दिया है, जस्ट 50 मार्क्स। एंड मुझे लगता है इसमें भी अगर आप एवरेज भी परफॉर्म कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं 30 से 35 नंबर आपको मिल जाएंगे एंड ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा अगर आपने मेंस में बहुत अच्छा परफॉर्म कर लिया है। यानी कि आप अपना जो एमसीक्यू पोर्शन है सब्जेक्ट स्पेसिफिक उसको तो बहुत अच्छे से कर लें। इसके अलावा आपका सिलेबस क्या रहने वाला है, फॉर एग्जांपल सामान्य Hindi की मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं बहुत जनरल सा सिलेबस है। हर बार बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो एग्जाम देते आए हैं, specially if I talk about people belonging to your technical background, आप ए की परीक्षा में you know भाग लेते हैं या आप फॉर एग्जांपल किसी भी एग्जाम में जब भाग लेते हैं तो जनरली जब जनरल Hindi का पेपर होता है तो इसी तरीके का सिलेबस आपको डिफरेंट स्टेट्स में देखने को मिलेगा। वर्ण विचार, शब्द समूह, तत्सम तद्भव, उपसर्ग प्रत्यय, पर्यायवाची विलोम, अनेकार्थक, जो भी है, वर्तनी अशुद्धि शोधन, वाक्यगत अशुद्धि शोधन, लोकोक्ति, मुहावरे, विराम चिन्ह, इस प्रकार के जो टॉपिक्स हैं आपको हर एक एग्जाम में देखने को मिलेंगे। But let me tell you, Uttarakhand प्रदेश में ही आपका 26 नवंबर 2023 को एक पेपर करवाया गया था अधिशासी अधिकारी and tax and revenue inspector का, ई ओ टी आर ओ, उसमें भी एग्जैक्टली यही सिलेबस था। तो यदि आप देखना चाहते हैं that Uttarakhand प्रदेश में किस तरीके के क्वेश्चंस Hindi में आयोग पूछता है तो आप उस पेपर को रेफर कर सकते हैं एंड वह भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, ताकि ऑल those aspirants जिन्होंने आज तक मोस्टली Hindi के पेपर नहीं दिए हैं तो वह वहाँ से एक आइडिया लगा पाएँ दैट उनको अपने Hindi स्पेसिफिक पेपर की तैयारी कैसे करनी है। ऑल राइट, एंड आने वाले समय में यदि मुझे लगेगा दैट बहुत सारे एस्पिरेंट चाहते हैं मैं Hindi को भी अपने चैनल पर कवर करूं, तो मैं एक सीरीज चला के जो Hindi का पोर्शन है इसको भी अपने चैनल पर कवर कर लूँगा। तो हमारा यूट्यूब जो चैनल है उसको आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा जो चार विषय हैं, for example your maths, physics, chemistry and जो मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट, उसके लिए आपका इंग्लिश का यह सिलेबस है जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही बेसिक सिलेबस है। एंड मोस्टली जो एई का एग्जाम देते हैं वो तो हमेशा से आपका Hindi और इंग्लिश का पेपर देते ही आए, तो मेरे को नहीं लगता उनको कोई दिक्कत का सामना इसमें करना पड़ेगा। बट अगेन एई वाले जो आपकी ब्रांचेज हैं सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, उसमें तो जनरल इंग्लिश का पेपर कंपलसरी भी नहीं है, तो जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स वाले हैं उनको जनरल इंग्लिश का पेपर देना पड़ेगा। इसके अलावा जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक आपके पेपर होने वाले हैं वह सभी सिलेबस जो है इन्होंने यहाँ पे दे रखा है। तो यह जो पीडीएफ है आप इसमें अपना सिलेबस देख सकते हैं एंड मैं वह शेयर कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल में। ऑल राइट, तो वह भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप अपना सिलेबस देख सकते हैं सब्जेक्ट स्पेसिफिक। अब मेन बात जो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में you know एक डाउट है दैट आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है इस एग्जाम में। ऑल राइट, तो for people belonging to the field of engineering, जिन्होंने बीटेक करी हुई है, बीटेक करी हुई है in your civil, electrical, mechanical, तो उनको आपको फर्स्ट क्लास या इक्विवेलेंट तो होना पड़ेगा अपनी डिग्री में, फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट आपको लाना पड़ेगा, only then you will be eligible for the vacancy of polytechnic lecturer.
इसके अलावा अगर आप बिलोंग करते हैं to disciplines like physics, chemistry, maths and आपने करा हुआ है अपना बीएससी करी हुई है, उसके बाद आपने एमएससी करी हुई है, तो मुझे लगता है, देखिए जब यूपी में इस प्रकार का नोटिफिकेशन आता है तो दो तरीके की वैकेंसी आती हैं, जो पे ग्रेड नाइन ए के अंडर एंड पे ग्रेड टेन के अंदर। ओके, जब नाइन ए के अंडर आती है तो उसमें भी वो मांगते हैं एमएससी विद फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट, ठीक है, एमएससी विद फर्स्ट क्लास और equivalent, specially I am talking about physics, chemistry, maths ऐसे सब्जेक्ट्स के लिए। एंड जो लेवल टेन होता है उसमें भी मांगते हैं एमएससी विद फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट, बट इसके साथ साथ वो आपका जो नेट है, नेट जेआरएफ वो क्लियर मांगते हैं, या तो फिर जो स्टेट स्पेसिफिक आपके एग्जाम्स होते हैं एसईटी और ये सब क्लियर मांगते हैं। तो मुझे लगता है इस बार जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के लिए जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है for UKPSC polytechnic lecturer, that will be your again first class और इक्विवेलेंट इन योर एमएससी और इक्विवेलेंट डिग्री, ठीक है। एंड हो सकता है इसको रिलैक्स करके सिर्फ ऐसे कर दें दैट आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक, सिर्फ आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक में आपकी मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए। बट अगेन ऐसा यूपी जब पॉलिटेक्निक लेक्चरर पेपर कराता है तो उसमें तो ऐसी कोई कंडीशन रहती नहीं है, उसमें वो क्लियर कट लिखता है that MSc in respective subject with first class और इक्विवेलेंट। बट यहाँ पे क्या क्राइटेरिया रहने वाला है ये अभी देखने का विषय होगा। जब भी इनके द्वारा आपका डिटेल्ड नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा तो वहीं पे हमें एक क्लैरिटी मिल पाएगी दैट ओनली फर्स्ट क्लास या इक्विवेलेंट वाले जो एस्पिरेंट्स हैं हमारे in disciplines like mathematics, chemistry और फिजिक्स, वही आपके इसके लिए एलिजिबल होंगे, या और भी स्टूडेंट्स ऑब्वियसली जो रिजर्व कैटेगरीज को बिलोंग करते हैं उनको थोड़ा बहुत रिलैक्सेशन इसमें मिलता है। But I was talking about general category aspirants. तो यह सब जितने भी आपके डाउट्स हैं वो तभी क्लियर हो पाएंगे जब नोटिफिकेशन मिलेगा। अभी तो एक हम अंदाज़ा ही लगा सकते हैं, specially after seeing the UPPSC का जो नोटिफिकेशन होता है पॉलिटेक्निक लेक्चरर का, जिसपे वो बहुत समय से वैकेंसीज की एग्जाम कराते हैं, तो वहाँ से हम यही अंदाज़ा लगा सकते हैं दैट मोस्टली यही आपका पैटर्न रहने वाला है। All right aspirants, all the very best then keep learning and जो भी आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक है उसकी आप तैयारी बहुत अच्छे से करें, बिकॉज आप देख सकते हैं तीन सौ नंबर का जो वेटेज है वो आपको सब्जेक्ट ही दिलाएगा। एंड इंटरव्यू में भी जब आपका मात्र पचास नंबर का हो तो आपका ज़्यादा अंतर यहाँ से पड़ने वाला नहीं है। यदि आप इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आप उसी दिन बोल सकते हैं दैट हाँ आपका इसी बार इसी साइकिल में सिलेक्शन सुनिश्चित है। ऑलराइट, हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक अगेन इस वीडियो के description box as well as comment section में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका यूजर नेम एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, UKPSC exams 2023। यहाँ पर मैं टाइम टू टाइम आपको जो भी अपडेट्स होती हैं regarding your polytechnic lecturer exam वह प्रोवाइड करता रहूँगा, इसलिए इसको जरूर ज्वाइन करें। हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती हैं regarding your polytechnic lecturer exam मैं अपने चैनल पर शेयर करता रहूँगा एंड आप भी उससे अपडेटेड रहें। All right aspirants, then all the very best, keep learning and जल्द मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ।